चलिए जय हिंद स्टूडेंट, आज से आपको डेली क्लास मिलेगी किसकी? प्रयोगशाला परिचारक की। आज मैं साइंस के इंपॉर्टेंट सवाल करा रहा हूं जो कथन व कारण से रिलेटेड रहेंगे और ऐसे सवाल जो कि आपके एग्जाम में आने की संभावना है। प्रयोगशाला परिचारक की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि मैं आपको बढ़िया बढ़िया सवाल कराऊं और आप एग्जाम में बढ़िया बढ़िया आंसर दे पाओ। ठीक है, चलेंगे सेशन को ऑन करता हूं स्टूडेंट। अच्छा हाँ, ये हमारा एडीओ का भी बैच चल रहा है, साथ में हमारा प्रयोगशाला परिचारक का भी बैच चल रहा है। किसी को बैच लेना है तो व्हाट्सएप पे संपर्क कर लेना। चलिए, और ये हमारा टेलीग्राम है, यहां से ज्वाइन कर लेना बच्चों, ठीक है। ये व्हाट्सएप नंबर है। पहला क्वेश्चन देखिए, अब सवाल इस टाइप के आना चालू हो जाएंगे आपके में ना। सवाल क्या बोला देखेंगे स्टूडेंट, निम्न में कौन सा आहार मानव शरीर के ऊतक ऊतक की वृद्धि के लिए के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है। मतलब ऊतक समझ रहे हो, हमारी बॉडी जो बनी वो टिश्यूज से बनी है, उसकी वृद्धि के लिए, उसकी रिपोर रिपेयर के लिए सबसे अच्छा क्या है? तो सबसे अच्छा जिससे हमें प्रोटीन मिलता है। अब प्रोटीन मिलता किससे है? तो वो मिलता है आपका, दो मिनट रुकना, अटक गया है, दो मिनट रुक जाना, दो मिनट, है ना। तो प्रोटीन किससे मिलता है? पनीर से मिलता है। याद रखना, किससे मिलता है? पनीर से मिलता है, जो हमारे शरीर के ऊतकों की वृद्धि के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों। इस टाइप के सवाल पूछे जाएंगे ना, आपके साइंस के सवाल एकदम सरल नहीं आएंगे। और ये विटामिन्स का टॉपिक है तो प्रोटीन की बात भी होगी इसमें। आगे देखिए, देखिए फंक ने निम्नलिखित में से किसका आविष्कार किया था? वैज्ञानिक फंक ने किसका आविष्कार किया था? विटामिन्स का, हार्मोन का, प्रोटीन का, कि एंजाइम का? ये विटामिन्स के टॉपिक का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, इस पे सवाल बनते ही बनते हैं स्टूडेंट। उसने विटामिन्स का आविष्कार किया था, जितने भी विटामिन्स थे ना उसका आविष्कार किसने किया था? फंक ने। चाहे विटामिन ए हो, बी हो, जो विटामिन की कैटेगरी आई वो फंक ने किया था बच्चों। इसमें समझा देता हूं मैं अगला क्वेश्चन, इससे आपको और क्लियर होगा कि विटामिन जो कैटेगरी वाइज आया वो किसने खोजा। और ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुम्मिलित नहीं है? आजकल का जो पैटर्न चल रहा है, जो पेपर में पैटर्न चल रहा है, वो ये पैटर्न है, सुम्मिलित नहीं है वाला सवाल आएगा कि विटामिन ए के खोज करता दिया है या विटामिन बी का खोज करता दिया है, यहां पे विटामिन सी का दिया है और यहां पे भी विटामिन डी का दिया है। यही चीज पेपर में पूछता है क्योंकि पेपर में चीजों को थोड़ा सा हाई लेवल में दिया जा रहा है। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा, बाद में आप लोग कमेंट बॉक्स में डालना। इसका सही आंसर विटामिन डी के खोजकर्ता पॉल मूलर नहीं थे। कौन कौन थे याद रखना, विटामिन ए का कौन था? मैकुलम।
विटामिन बी का कौन था? मैकुलन, है ना। अपना सी का कौन था? जेम्स लिंड, है ना। याद रखना, देखो ट्रिक बना के भी याद रख सकते हैं, ए बी मैकुलम ऐसे ही करके भी याद रख सकते हैं, मैकुलन, है ना। ए बी डिविलियर्स होता है ना जो क्रिकेट खेलता है, उसमें बन जाएगा ए बी मैकुलम। ये सारे चीज आपके जो सवाल बनने वाले पेपर में विटामिन से सवाल ऐसे आएंगे, नेगेटिव क्वेश्चन आएगा, कौन सा नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अच्छा, विटामिन ए बी सी के खोजकर्ता आपकी स्क्रीन में दिख रहे होंगे। विटामिन ए का है मैकुलम, बी का है मैकुलम, सी का है हॉलकट, डी का है हॉपकिंस, और विटामिन के खोज करता है फंक। देखिए ये जो विटामिन्स है इसको आप रट्टा मारेंगे बच्चों, क्योंकि इसी में से या तो ऐसे मैच the following वाले सवाल आने वाले हैं कि मैच करिए कौन किसका है, या तो इंडिविजुअल में नेगेटिव क्वेश्चन आने वाले हैं कि भैया नेगेटिव सवाल आएंगे। इस बात को सारे विद्यार्थी याद रखेंगे, इसीलिए मैं सारे क्वेश्चन आपको करा रहा हूं ताकि आपसे गलती मत हो। तो याद रखना। आप देखिए ए का मैकुलम, ए का मैकुलम, बी का मैकुलम, सी का होलकट, तो आपको चीजें याद रखना पड़ेगा। देखिए कट, भाई सीयूटी क्या होता है? कट। तो ट्रिक में याद रखना विटामिन सी में क्या आएगा? कट, ये याद रखना। डी का क्या होगा? हॉपकिंस, है ना भाई, ये याद रखना। और विटामिन का फंक, ये बहुत अच्छे आविष्कारक है विटामिन के। और विटामिन के जब सवाल पूछता है ना एग्जाम में, सीधे सीधे मैच the following देगा या नहीं वाले सवाल देगा। और ये सेशन प्रयोगशाला परिचारक में और टेक्नीशियन में दोनों में काम आएगी, पर ये ऑथेंटिक क्वेश्चन करवा रहा हूं जो पेपर में आ सकता है बच्चों। आगे देखते हैं स्टूडेंट, देखो विटामिन्स क्या होते हैं। ऐसे भी सवाल पूछे गए हैं कई बार कि विटामिन्स क्या होते हैं। कार्बनिक यौगिक होते हैं, अकार्बनिक यौगिक होते हैं, जीवित जीव होते हैं, इनमें से कोई नहीं। क्योंकि बच्चा क्या करता है, विटामिन ए के बारे में पढ़ता है, बी के बारे में पढ़ता है, सी के बारे में पढ़ता है, डी के बारे में पढ़ता है, ई के बारे में पढ़ता है, के के बारे में पढ़ता है, पर वो ये जानता ही नहीं कि एक्चुअल में विटामिन क्या है, क्योंकि उसने इसको पढ़ा नहीं है। अब जब आपने ये विटामिन क्या होता आप नहीं जानोगे, आप पेपर में आंसर कैसे लगाओगे स्टूडेंट? तो क्या होता है, कार्बनिक यौगिक होते हैं विटामिन, उसमें कार्बन की मात्रा पाई जाती है, है ना। तो ये सब सवाल जब भी आते हैं तो इसके इंटरनल क्वेश्चन भी करने हैं आपको। अगर आपने एकदम बेसिक क्वेश्चन किया कि विटामिन ए का रसायन, रासायनिक नाम क्या है, बी का क्या है, सी का क्या है, पर उसका बेसिक परिभाषा नहीं पढ़ा है, एग्जाम में समस्या हो जाएगी। आगे आ जाए, चलो देखेंगे। इसको मैं समझाता हूं कि विटामिन जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं। याद रखना इस बात को, जो शरीर में उपा उपापचयी अभिक्रियाओं में से उत्प्रेरकों की क्रिया का नियंत्रण करते हैं। जंतु की अधिकांश विटामिन भोजन से ही प्राप्त होती है, क्योंकि इनका संश्लेषण पादप करते हैं। अब तक लगभग 20 प्रकार के विटामिन ज्ञात है, जिनके दो प्रमुख श्रेणी है, जो जल में घुलते हैं और, और एक वसा में घुलते हैं। आपको इसमें से ये डेटा पढ़ना पड़ेगा ना, जब विटामिन पे कथन वाले सवाल बना देगा, कथन वाले सवाल बना देगा तो आपको समझना पड़ेगा। अगर आपने ये डेटा नहीं पढ़ा है तो आप कथन वाले सवाल को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे एग्जाम पेपर में। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। ये विटामिन का पूरा डेटा है भाई, याद रखना। विटामिन एक कार्बनिक यौगिक होता है, है ना। विटामिन जंतु में खाना से प्राप्त हो जाता है। अब तक 20 प्रकार के विटामिन खोजे जा चुके हैं, जिसमें कोई जल में घुल जाता है और कोई वसा में घुलता है। ये पूरे टर्म्स पे कथन वाले सवाल बना सकता है बच्चों, जो कि व्यापम आजकल बनाता भी है। ठीक है, आगे चलते हैं, देखेंगे अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से यौगिक के किस समूह में सहायक आहार कारक, यौगिक के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? अच्छा सवाल है ये। वसा को, हार्मोन्स को, प्रोटीन को कि विटामिन को? आप वहां जाओगे, इसको एलिमिनेट कर लोगे, इसको एलिमिनेट कर लोगे। बच्चा इस दो ऑप्शन में फंस जाता है कि मैं प्रोटीन लगाऊं कि विटामिन्स लगाऊं। देखिए हम टॉपिक पढ़ रहे हैं विटामिन्स का, तो आपको आंसर समझ आ रहा है कि विटामिन्स है, प्रोटीन के बारे में अलग पढ़ेंगे। तो याद रखना, सहायक आहार कारक का नाम, उपनाम किसे दिया गया है? विटामिन्स को दिया गया है, चाहे वो ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, ई हो, के हो। ठीक है, एग्जाम पेपर में लेने वाला व्यक्ति आपको इसी टाइप के सवाल पूछने वाला है। अगला क्वेश्चन लगा रहा हूं स्टूडेंट, और आप इन सबको नोट्स भी करना ताकि आपके एग्जाम पेपर में ये काम आ जाए। ये है आपका वो सवाल जिस सवाल के लिए लोग बहुत दिन से वेट कर रहे हैं। आपका पेपर इस टाइप का आएगा, कथन कारण वाला। नीचे दिए गए कथन जिनमें से एक कथन है और दूसरा कारण। याद रखना, ए आपका कथन है और आर आपका कारण है। कथन पढ़ते हैं हम लोग, अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किया जाते हैं। कारण क्या है? मानव के अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषक का ही संश्लेषण करते हैं। ठीक है, अब कथन कारण आ गया। अब ऐसे ही सवाल पूछे जा रहे हैं। ऑप्शन ए बोलता है ए तथा बी दोनों सही है और आर कथन ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन बी बोलता है ए तथा बी दोनों सही है परंतु आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं करता।
ए सही है किंतु आर गलत है, ए गलत है किंतु आर सही है। अब ये लेवल है आपके पेपर का जो कि आपके पेपर में आएगा। अब बच्चा इतना पढ़ाई, इतना रटने के बाद इस सवाल को गलत करके आ जाता है क्योंकि इसको अटेम्प्ट करने का उसको तरीका नहीं पता। मैं सिखाता हूं, देखो इसमें सही है ए सही है, आर गलत है कि अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं होती। याद रखना, सभी विटामिन हमारे शरीर में संश्लेषित नहीं होती है। ये बात सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है कि सभी विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित हो जाती है, ये गलत बात है। और इसमें वो बोला कि मानव अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषक तत्व को ही संश्लेषण करता है, ये गलत बात है। देखो ये कथन सही है, क्यों सही है कि सभी के सभी चीज संश्लेषित नहीं किया जाता, ये बात सही है। और ये भी याद रखना, ऐसा नहीं है हम बहुत सारी चीजों को संश्लेषण में डाल देते हैं जिसका काम ना होने की वजह से वो वेस्टेड के रूप में अलग से निकल जाता है। अब ये चीज समझने के लिए आपको थोड़ा सा इस टाइप के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, तभी आप समझ पाओगे क्वेश्चन को। आगे देखो क्वेश्चन, देखो मैं समझा रहा हूं। अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किया जाता, ये बात सही है, और इसलिए उन्हें पर्याप्त मात्रा में भोजन से ग्रहण किया जाता है। यहां तक क्लियर हो गया बात। मानव शरीर vitamin D, vitamin K, vitamin B twelve का संश्लेषण कर सकता है। मानव शरीर हेतु आवश्यक अधिकांश विटामिन, खनिज तथा आहारीय घटकों को शरीर का स्वयं प्राप्त मात्रा में निर्मित नहीं कर सकता। इन्हें अनिवार्य सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं। स्पष्ट है कि कारण असत्य है। तो मेरी बातें समझ आ रही है, इसलिए डिटेलिंग को पढ़ना जरूरी है। अगर आप इस डिटेलिंग को नहीं पढ़ोगे, यहां पे क्या हुआ, यहां पे क्या हुआ, आप इस प्रकार के सवाल को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। और ये अभी भी समझ नहीं आएगा क्योंकि पहली बार आपकी आंखें जब तक इसको प्रॉपर नहीं समझेंगे विटामिन क्या होता है, आप इसको बना भी नहीं पाओगे। ठीक है, आगे देखते हैं बच्चों। चलो सातवां क्वेश्चन देखते हैं, विटामिन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ये आपका टाइप टू क्वेश्चन है। मैंने बोला ना कथन कारण वाले सवाल आएंगे और कुछ सवाल ऐसे आएंगे कौन सा कथन सही नहीं है। जैसा कुछ विटामिन आंतरीय सूक्ष्म जीव द्वारा संश्लेषित किया जाता है, है ना, ये एक कथन हो गया। सेकंड देखते हैं, कुछ विटामिन हार्मोन की तरह कार्य करता है। थर्ड देखते हैं, कुछ विटामिन शरीर में जमा होते हैं। और फोर्थ देखते हैं कि विटामिन के जल में घुलनशील विटामिन है। अगर आपका बेसिक क्लियर नहीं है, आप इस सवाल को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। इसका जो सही आंसर है कि विटामिन के जल में घुलनशील विटामिन है, ये रॉन्ग है। वो जल में घुलता नहीं है, वो घुलता है वसा में, फैट में घुलने वाला है विटामिन के। बाकी सब सही है कथन में। अब आप समझे कि लेवल कैसा रहेगा पेपर का। जो बच्चे भी सिंगल लाइनर पढ़ रहे हैं, अगर वो इतने डीप में तैयारी नहीं कर रहे हैं, आपका एग्जाम पास होना मुश्किल हो जाएगा बच्चों, क्योंकि इसी लेवल में आपके सवाल आएंगे और जब सवाल इस लेवल में आएंगे तो तैयारी भी आपको इसी लेवल में करनी पड़ेगी। समझ आया? अगर ये पकड़ लेते कि के जल में नहीं वसा में घुलता है तो गलत कथन आप पकड़ लेते बच्चों। आगे चलते हैं, देखेंगे निम्न में कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। देखो वसा, वसा में घुलनशील, देखो ये इसका ट्रिक होता है, मैं बताता हूं आपको ना। वसा आप लोग इसको आप चेक करेंगे, ठीक है, मैं आंसर दे देता हूं। ए और डी, ए और डी, ए और डी क्या होते हैं? वसा में घुलनशील होते हैं। किसमें? वसा में घुलते हैं। क्या होते हैं? घुलनशील होते हैं। किसमें? वसा में। एडी, एडी किसमें घुलते हैं? वसा में। अब देखो इसको ऐसा बनाओ कि आपको याद रहे, जैसे एडी, आप इसको आ, ऐसे बना लो कि एडी से किसी का नाम बना लो, एडी से नाम बना लो, है ना, है ना, आप इसको नाम बना लो ना। एडी मोटा लड़का है, एडी क्या है? मोटा है। अब एडी मोटा है तो उसके अंदर क्या जमा होगा? वसा। ऐसे ट्रिक बना के याद भी कर सकते हो बच्चों। इस टाइप के सवाल आएंगे, जोड़ी में क्वेश्चन दिया जाएगा पेपर में, और ये आपको अटेम्प्ट करना आना चाहिए बच्चों। तो मेरे हिसाब से मैं आपको कनेक्ट कर पा रहा हूंगा सही तरीके से, जैसे कि पेपर में एग्जाम में आएगा। आगे आ जाते हैं, चलो कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? देखो वसा वाला अलग है, अब जल वाला है। अब अगर आपको पता है, आपने ट्रिक बनाया है कि एडी, एडी मेरा दोस्त है जो कि मोटा है, एडी मोटा है मतलब उसके में क्या ज्यादा है? वसा, तभी तो मोटा है ना। तो आप पेपर में क्या करोगे? ए और डी काट दोगे तो बचा क्या? बी और सी। तो जल में घुलनशील क्या है? बी और सी जल में घुलनशील होते हैं, बी और सी, है ना। तो ये भी याद रखना, एडी मोटा है और बीसी जल में घुलनशील होते हैं। ये छोटे छोटे चीजों को याद रखना पड़ेगा क्योंकि सवाल आपके ऐसे आने वाले हैं और आपको पढ़ाई करते वक्त इन चीजों का बहुत ही प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा स्टूडेंट, वरना आप समस्या में आ जाओगे। आगे आ जाते, चलो ये देखो बी और सी, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुछ विटामिन वसा में घुलनशील है, देखो स्टेटमेंट वाले सवाल आ रहे हैं, और अन्य कुछ जल में घुलनशील है, तो निम्न में कौन सा जल में घुलनशील है? आपने पता किया है, आपको देखो याद रखना ए और डी, ए और डी किसमें है? वसा में है, और आपने किया है बी और सी किसमें है? जल में है। अगर आपने ये टेक्निक याद रखा होगा तो बी और सी लगा लोगे, आपसे क्वेश्चन गलत नहीं होगा। बच्चों क्या आंसर है इसका? बी और सी जल में घुलनशील होते हैं। ठीक है, तो छोटे छोटे चीजें आपको दिमाग में रखनी पड़ेगी। देखो ये सब सवाल बन जाएगा, और विटामिन्स के इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों। और मैं आपको अभी भी बोल रहा हूं क्योंकि ये क्लास देने का मकसद ये है कि आप ये समझो कि क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन क्या होंगे। वन लाइनर सवाल नहीं आएगा, इस प्रकार का टिपिकल क्वेश्चंस दिया जाएगा, वो बनना चाहिए। आगे चलते हैं स्टूडेंट ना, और अब तक, अब तक हमारा सेशन आपको पसंद आ रहा होगा, वीडियो को लाइक जरूर करना और सब्सक्राइब कर देना। चलेंगे अगला, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि जीवधारियों को कम से कम 27 एलिमेंट्स है ना, तत्व की आवश्यकता होती है, जिनमें से 15 धातु है, इनमें जो प्रभु, प्रभुत्व मात्रा में आवश्यक होती है, मतलब हमको आवश्यक होती है। पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये सब दिया हुआ है। अब ये चीजें याद रखने वाली चीज है, ये बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना, बॉडी को पोटेशियम भी चाहिए, सोडियम भी चाहिए, मैग्नीशियम भी चाहिए और कैल्शियम भी चाहिए। इस टाइप के सवाल जब भी पेपर में आए आप लोग गलत नहीं करना स्टूडेंट, ठीक है, ये याद हो जाना चाहिए सारे विद्यार्थियों को। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन इसलिए लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेब को हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व दिया गया है क्योंकि सेब एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, मतलब जो हार्ट के पेशेंट है, हार्ट के, उनको सेब खाने बोलते हैं डॉक्टर, आप खाइए करके। क्यों, ऐसा क्या है भाई सेब में? तो सेब में याद रखना केवल पोटेशियम मिलता है जो आपके हार्ट के बीमारी के लिए बहुत अच्छा है, केवल पोटेशियम मिलता है। तो याद रखना सेब पोटेशियम। अब कैसे याद रखेंगे इसको, याद कैसे रखें? तो याद रखना दिल मतलब आपका हृदय, हृदय को प्रोटेक्ट करने वाला, हृदय को प्रोटेक्ट करने वाला, प्रोटेक्ट करने वाला क्या है, करने वाला क्या है? सेब। तो भाई प्रोटेक्ट का पी निकाल के याद रखना पोटेशियम, याद हो जाना चाहिए।
हाँ भाई, निम्न सब्जियों में सर्वाधिक vitamin C C vitamin C पाया जाता है। मिर्ची में, मटर में, है ना, कुमड़े में कि मूली में। देखो निम्नलिखित बोला है मतलब आपको जवाब इन चार के अकॉर्डिंग देना है। तो सबसे ज्यादा इनके मुताबिक पाया जाएगा मिर्ची में, मतलब मिर्ची में सबसे ज्यादा विटामिन सी होता है। वैसे आंवला हो गया, संतरा हो गया, नींबू हो गया, इसमें विटामिन सी की मात्रा ज्यादा होती है। इस चीज को भी याद रखना बच्चों। अगला, विटामिन जो खट्टे फलों साइट्रस में पाया जाता है, चर्म को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। चर्म मतलब आपके स्किन की बात हो रही है। तो विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है, ये बोलने वाली बात ही नहीं है, वो है विटामिन सी, है ना। याद रखना, सारे बच्चे याद रखना, विटामिन सी को हम स्टोर नहीं कर सकते बॉडी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, विटामिन सी का मुख्य स्रोत क्या है? मतलब कहां से विटामिन सी हमको मिलता है? भाई दाल तो होगा नहीं, घी तो होगा नहीं, दूध में विटामिन सी हो नहीं सकता। आंसर क्या होगा? कच्चे फलों में हमें विटामिन सी प्राप्त होता है बच्चों। देखिए विटामिन सी को मैं ज्यादा इसलिए लेके चल रहा हूं कि विटामिन सी पे सवाल आपके आ सकते हैं स्टूडेंट। अगला क्वेश्चन चलेंगे, घाव भरने के लिए निम्नलिखित में से कौन से विटामिन सहायक होते हैं, मतलब सहायता प्रदान करते हैं घाव भरने के लिए। आपने रक्त का थक्का जमने वाला अगर सुना होगा कि रक्त का थक्का, रक्त का थक्का वाला आता तो आप लगाते कि यहां पे सहायक बोला है, सपोर्टिव, वो क्या है? वो है विटामिन सी। याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। सपोर्टिव घाव भरने के लिए ये सवाल आपको बहुत कम देखने को मिलने वाला है। अगला क्वेश्चन, किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? बहुत प्यारा सवाल है। विटामिन सी का रासायनिक नाम पढ़ चुके होंगे आप लोग, पर ये वाले सवाल आप लोग नहीं देखे होंगे। किसमें है? वो है लौह अयस्क, मतलब लोहा। लोहा के अवशोषण में विटामिन सी आवश्यक होता है। ये सारे नए सवाल है बच्चों, याद रखना। निम्नलिखित में से विटामिन में कौन सा शरीर में भंडार नहीं कर सकते, स्टोर नहीं कर सकते? स्टोर हमने बताया था ना भाई, स्टोर किसको नहीं किया जा सकता? विटामिन सी को स्टोर नहीं किया जा सकता शरीर में। ऊपर से ले सकते हो, स्टोर नहीं कर सकते। समझ आ रही है सवाल? क्वालिटी समझ आ रहा है? ये स्टैंडर्ड के सवाल है बच्चों, जो कि आपके पेपर में हंड्रेड परसेंट टकराएंगे और ये आ सकते हैं करके मैं भी आप लोगों को पढ़ा रहा हूं कि मैं भी टकरा जाए तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से खून का थक्का धीरे धीरे बनने की बीमारी होती है? चलो धीरे धीरे अगर इसकी कमी है, है ना, यहां पे बोला है कमी है, आपको पता होना चाहिए इसका आंसर क्या होगा। सबको पता है ना, विटामिन के, विटामिन के से रक्त का थक्का भी जमता है और कमी होने पे खून का थक्का धीरे धीरे भी जमता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में क्या आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित करना, ये वर्ड बार बार आ रहा है, संश्लेषित करना मतलब तोड़ना, उसको तोड़ा जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व, के, विटामिन सी की विटामिन ए। बहुत अच्छा सवाल है, नया सवाल है ये। इसका सही आंसर होगा दोनों विटामिन बी ट्वेल्व और के द्वारा जीवाणुओं को संश्लेषित किया जाता है। समझ आ रही है आपको बातें? आपको मैं जो अभी सवाल करा रहा हूं सारे स्टैंडर्ड के सवाल है, इसी स्टैंडर्ड के सवाल आपके पेपर में आने वाले हैं स्टूडेंट। तो इसी स्टैंडर्ड में तैयारी करना, वीडियो को दो तीन बार जरूर देखना ताकि आपको चीजें क्लियर हो सके। और याद रखना, हमारी एडीओ की बैच भी चल रही है और हमारी एक बैच और चल रही है प्रयोगशाला परिचारक की, जिसकी फीस है अभी पंद्रह सौ रुपए। कितनी फीस है? पंद्रह सौ रुपए थी। ये आपको अभी नौ सौ निन्यानवे में बैच मिल जाएगा स्टार्टिंग के सौ बच्चों को। और मैं स्टैंडर्ड से पढ़ाऊंगा, पढ़ा रहा हूं, आपको सिर्फ मैसेज करना है इस नंबर पे और आपको हमारा बैच ज्वाइन करना है बच्चों, ठीक है। पीडीएफ मिलेगा, है ना, सब मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा, रिकॉर्डेड बैच है पर स्टैंडर्ड वाला बैच है, जैसे कि लेवल, कथन, कारण, संबंध वाला बैच है। तो सारे बच्चे जो भी प्रयोगशाला परिचारक की तैयारी कर रहे हैं वो नौ सौ निन्यानवे में सौ बच्चों के अंदर आ जाइए और इस बैच का फायदा उठाइए। और एडीओ कर रहे हो तो ये एडीओ के लिए है, ठीक है। मेरे हिसाब से आज चीजें आप सभी को समझ आ गई होगी। किसी प्रकार की बैच से रिलेटेड जानकारी के लिए यहां करना व्हाट्सएप, और अगर आप प्रयोगशाला परिचारक और तकनीशियन में कंफ्यूजन हो उसके लिए भी मुझे मैसेज कर देना बच्चों, ठीक है। ये वाला बैच अवश्य ज्वाइन कर लेना, ये काम आएगा सारे विद्यार्थियों को। समझ आ रहा है? मैं आज जो क्वेश्चन कराया हूं ये करिए। मैं डेली आपके लिए अब इसमें क्लासेस लेके आऊंगा, चाहे वो फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, बायोलॉजी का हो, कुछ ट्रिक्स बताऊंगा जो कि आपके पेपर में बहुत ज्यादा काम आने वाले। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं बच्चों। ओके बाय, टेक केयर। नीचे टेलीग्राम है, ज्वाइन जरूर करें। ओके बाय, टेक केयर बच्चों, सभी को धन्यवाद, अपना ध्यान रखें हमेशा, ठीक है, बाय, टेक केयर।